एंटरटेनमेंट की खबरों का daily bulletin the cinema show शुरू हो चुका है। मेरा नाम है जीशा और चलिए डालते हैं नजर आज की बड़ी खबरों पर। अमेजॉन की series the Lord of the Rings the Rings of Power का मेकिंग वीडियो रिलीज किया गया है, जिसमें कजा डूम दिख रहा है। ये big budget series the Lord of the Rings की प्रीक्वल सीरीज होगी, जिसे 2 सितंबर से अमेजॉन पर देखा जा सकेगा। कॉमेडियन एक्टर Chris Rock और will Smith का थप्पड़ विवाद खूब चर्चा में रहा। अब रिपोर्ट्स है कि Chris Rock ने 2023 में होने वाले पचानवे अकेडमी अवार्ड को होस्ट करने से मना कर दिया है। Harry Potter fame actor Daniel Radcliffe की film Weird The Al Yankovic Story का ट्रेलर आ गया। ये अमेरिकन सिंगर Weird एल की बायोपिक है। मूवी को टोरंटो फिल्म फेस्टिवल में दिखाया गया था। मूवी 4 नवंबर को रिलीज होगी। नेटफ्लिक्स ने फिल्म्स डे इवेंट पर कई फिल्मों की अनाउंसमेंट की, साथ ही फिल्मों का न्यू लुक भी शेयर किया। इसमें Tabu की खुफिया, अनुष्का की चकदा एक्सप्रेस, दिलजीत की जोगी, राजकुमार राव की Monica, oh my darling, Zoya Akhtar की द आर्चीज, रितेश की प्लान ए प्लान बी, काला चोर निकल के भागा जैसी फिल्में हैं। नेटफ्लिक्स की फिल्म अनाउंसमेंट के बाद Vishal Bhardwaj की फिल्म खुफिया का फर्स्ट लुक आ गया। इसमें आशीष विद्यार्थी, Ali Fazal भी नजर आ रहे हैं। ये एक मिस्ट्री थ्रिलर फिल्म होगी जिसे जल्द ही नेटफ्लिक्स पर रिलीज किया जाएगा। Diljit Dosanjh की फिल्म जोगी का ट्रेलर आज आ गया। कहानी उन्नीस सौ चौरासी के दंगों पर आधारित होगी। तीन दोस्तों की इस कहानी में हितेन तेजवानी और मोहम्मद जीशान आयुब भी दिखेंगे। इसे 16 सितंबर से नेटफ्लिक्स पर देखा जा सकेगा। Ravi Teja इन दिनों अपनी फिल्म Ravanasura के क्लाइमैक्स शूट के लिए हैदराबाद पहुंचे हैं। बताया जा रहा है कि इस मूवी के क्लाइमैक्स को शूट करने के लिए मेकर्स 5 करोड़ रुपए खर्च कर रहे हैं। मूवी को सुधीर वर्मा डायरेक्ट कर रहे हैं। Kamaal R Khan के 2020 के उनके एक विवादित ट्वीट के चलते मुंबई पुलिस ने हिरासत में उन्हें ले लिया है। उनके खिलाफ मलाड पुलिस स्टेशन में युवा सेना सदस्य राहुल कनाल ने शिकायत दर्ज करवाई थी। उनका ये ट्वीट इरफान खान और ऋषि कपूर के बारे में था, जिसकी वजह से अब वो 14 दिन की कस्टडी में है। धनुष और नित्या मेनन की फिल्म Thiruchitrambalam को बढ़िया रिस्पॉन्स मिल रहा है। मूवी ने 11 दिनों में बॉक्स ऑफिस पर 70 करोड़ रुपए कमा लिए हैं। अपनी कमाई से फिल्म ने थलपति विजय की बीस्ट को पछाड़ दिया है। बीस्ट की लाइफ टाइम कलेक्शन पैंसठ दशमलव चार करोड़ रुपए का है। वैसे Thiruchitrambalam का रिव्यू आप हमारे चैनल पर चेकआउट कर सकते हैं। Ranveer Singh की न्यूड फोटोशूट पर खूब बवाल हुआ था। उनके खिलाफ चेंबूर थाने में शिकायत भी दर्ज करवाई गई थी। इसी मामले में Ranveer Singh ने अपना बयान दर्ज करवाया है। ई टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक रणवीर ने कहा कि उन्हें नहीं पता था कि इस फोटोशूट के बाद इतना बवाल हो जाएगा। टिस्का चोपड़ा की सीरीज दहन का ट्रेलर आज आ गया है। सीरीज में कई पैरानॉर्मल एक्टिविटीज, भूत प्रेत जैसी चीजें दिखाई दे रही है। इसकी शूटिंग राजस्थान में हुई है। सीरीज में टिस्का के साथ सौरभ शुक्ला भी नजर आएंगे। इसे 16 सितंबर से हॉटस्टार पर देखा जा सकेगा।
Shah Rukh Khan इन दिनों अपनी फिल्म जवान की शूटिंग कर रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि शाहरुख ने Don 3 की स्क्रिप्ट रिजेक्ट कर दी क्योंकि वो आइडिया से पूरी तरह खुश नहीं थे। हालांकि कुछ फिल्म जर्नलिस्ट का कहना है कि Don 3 की स्क्रिप्टिंग अभी चल रही है। बॉलीवुड हंगामा की रिपोर्ट के मुताबिक शाहरुख अपने रोल के लिए श्योर नहीं है। शाहरुख के स्क्रिप्ट को रिजेक्ट करने के बाद Farhan Akhtar ने स्क्रिप्ट पर दोबारा काम शुरू किया है। वैसे अभी तक इस पर कोई भी ऑफिशियल जानकारी नहीं मिली है। प्रभास जल्द ही मारुति की horror comedy film Raja deluxe में दिखाई देने वाले हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस मूवी में प्रभास दो अलग-अलग किरदारों को निभाएंगे। सिनेमा एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक वो फिल्म में दादा और पोते का रोल करेंगे। फिलहाल ऑफिशियल अनाउंसमेंट का इंतजार है। चियान Vikram की फिल्म कोबरा का ट्रेलर आ गया है। रिसेंटली एक इंटरव्यू में Vikram ने बॉयकॉट बॉलीवुड पर बयान दिया है। उन्होंने कहा, मुझे नहीं पता बॉयकॉट का क्या मतलब है। मुझे बॉय पता है, मुझे गर्ल पता है, मुझे कॉट पता है, लेकिन मैं नहीं जानता कि ये बॉयकॉट क्या होता है। Bengali एक्टर Pradip Mukherjee का निधन हो गया। वो 76 साल के थे। उन्हें लंग इन्फेक्शन हो गया था, जिसकी वजह से कोलकाता के अस्पताल में वो भर्ती हुए थे। Pradip Mukherjee ने अपने करियर में करीब 40 से ज़्यादा फिल्मों में काम किया है। तो बस ये थी आज की बड़ी खबरें। आपके लिए इन खबरों को लिखा है हमारी साथी मेघना ने। तो अब कल मिलेंगे, हमसे जुड़े रहिए, सब्सक्राइब करते जाइए। शुक्रिया।
Lallantop का सबसे ठस, ठेठ और ठसकदार बेबी आ गया है Lallantop का पॉडकास्ट जिसका नाम है बाजा, और ये बजेगा सिर्फ Lallantop ऐप पर।